जैसा कि आप जानते हैं कि टेंथ ऑफ मार्च 2021 को Indian Navy ने Kalvari क्लास की तीसरी सबमरीन आईएनएस करंज को कमीशन किया, जिससे Indian Navy की पावर और भी बढ़ गई। आज के इस Guarding India के वीडियो में हम Indian Navy की इस नई सबमरीन यानी आईएनएस करंज की सभी कैपेबिलिटीज के बारे में डिटेल में बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर। Indian Navy की Kalvari class submarine India के प्रोजेक्ट 75 का रिजल्ट है, जिसमें Indian Navy ने फ्रांस के नेवल ग्रुप से छह scorpene class submarine खरीदने का डिसीजन लिया था। ये डील सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2005 में साइन की गई थी और इसमें नेवल ग्रुप को इंडिया के Mazagon Dock Ship Builders Limited यानी एमडीएल को scorpene class submarine की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करनी थी और सभी छह सबमरीन इंडिया में ही बनाई जानी थी। आईएनएस करंज इसी Kalvari क्लास की Indian Navy में शामिल होने वाली सबसे नई सबमरीन है और इसीलिए इसमें बहुत सी नई टेक्नोलॉजीज लगाई गई हैं। आईएनएस करंज में स्टील को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है और इसीलिए इस सबमरीन के सभी बाहरी हिस्से जैसे कि हल, फिन और हाइड्रोप्लेन्स को पानी को कम से कम डिस्टर्ब करके चलने के लिए बनाया गया है। इससे सबमरीन को कम अंडर वाटर रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ता है और उसकी स्पीड बढ़ जाती है और सबमरीन नॉइस कम हो जाती है, जिसे दुश्मन के सोनार Kalvari क्लास को देख नहीं पाते। आपको ये जानकर सरप्राइज होगा कि अपनी इसी एडवांस डिजाइन के चलते आईएनएस करंज सी सरफेस पर सिर्फ 11 नॉट्स यानी 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल पाती है। वहीं अंडर वाटर आईएनएस करंज की स्पीड लगभग डबल यानी 20 नॉट्स मतलब 37 किलोमीटर पर आवर हो जाती है। इसके अलावा आईएनएस करंज के अंदर लगी मशीन्स की नॉइस को एनिमी शिप से छुपाने के लिए इसमें सभी मशीन्स को रबर पैड्स पर लगाया गया है, जिससे इन मशीन से कोई भी नॉइस नहीं आती है। आईएनएस करंज को स्टील्थ मोड में ऑपरेट करने की कैपेबिलिटी इसके चार M T U twelve V three ninety six S E eighty four diesel engine से मिलती है, जो कि इतने साइलेंट हैं कि अगर आप चलते इंजन में कान लगा के सुनेंगे तो भी आपको कोई आवाज़ नहीं सुनाई देगी। आईएनएस करंज को एक कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम से कंट्रोल किया जाता है, जिससे इसकी मैनूवरिंग बहुत ही आसान हो जाती है। इसीलिए आईएनएस करंज को गहरे समुद्र यानी बे ऑफ बंगाल और शैलो वाटर्स दोनों में ही बड़ी ही आसानी से ऑपरेट किया जा सकता है। इसीलिए आईएनएस करंज से दुश्मन का बच पाना बहुत ही मुश्किल है। आईएनएस करंज का primary mission enemy surface ships और सबमरीन से लड़ना, इंटेलिजेंस गैदरिंग यानी दुश्मन के शिप्स पर निगरानी करना और स्पेशल ऑपरेशन यानी मार्कोस टीम को टारगेट पर ले जाना होता है। इन सभी कॉम्प्लेक्स मिशन को कंप्लीट करने के लिए आईएनएस करंज में submarine tactical integrated combat system, जिसे सबटेक्स भी कहते हैं, यूज किया जाता है। अब बात करते हैं आईएनएस करंज के वेपन सिस्टम्स की।
आईएनएस करंज में फ्रांस की बनी हुई S M thirty nine Exocet antiship missile लगाई गई है, जिसकी रेंज लगभग 180 किलोमीटर होती है। एक्सोसेट मिसाइल की कैपेबिलिटी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 1982 के फॉकलैंड वॉर में दुनिया की सबसे एडवांस नेवी में से एक मानी जाने वाली ब्रिटेन की रॉयल नेवी के डिस्ट्रॉयर एच एम एस शेफील्ड को सिंक कर दिया गया था और दो और रॉयल नेवी शिप्स को काफी नुकसान पहुंचाया था। इसके अलावा 17 मई उन्नीस सौ सत्तासी को इराक की एक्सोसेट मिसाइल ने यूएस नेवी के फ्रिगेट यूएसएस स्टार्क को डिस्ट्रॉय किया था, जिसकी इमेज आप देख सकते हैं। Actually Exocet missile sea surface से सिर्फ एक या दो मीटर की हाइट पर ट्रैवल करती है, जिसके चलते इसे एनिमी शिप्स तब तक नहीं देख पाती जब तक ये शिप से सिर्फ 6 किलोमीटर दूर हो। इसीलिए एक्सोसेट मिसाइल से बच पाना किसी भी एनिमी शिप के लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। एक्सोसेट मिसाइल के अलावा आईएनएस करंज में six five thirty three M M torpedo tubes होती हैं, जिनसे ये जर्मनी में बने एस यू टी टॉर्पीडोज या इंडिया में बने वरुणास्त्र हैवी टॉर्पीडो को लॉन्च कर सकती है। आईएनएस करंज एक बार में 18 मिसाइल्स या टॉर्पीडोज या 30 सी माइंस ले जा सकती है, जो कि Indian Navy की बाकी सबमरीन से काफी ज्यादा है। अपनी इन सभी एडवांस कैपेबिलिटीज के चलते INS Karanj Indian Navy की जर्मन और रशियन सबमरीन से बहुत अलग है, क्योंकि 1775 टन की इस सबमरीन को चलाने के लिए सिर्फ 35 सेलर्स चाहिए होते हैं। वहीं Indian Navy की ही रशियन सिंधु घोष क्लास यानी किलो सबमरीन को चलाने के लिए 52 सेलर्स की रिक्वायरमेंट होती है। कम मैन पावर रिक्वायरमेंट होने के चलते आईएनएस करंज को ऑपरेट करना बहुत ही इकोनॉमिकल है। आखिर में टीम Guarding India की तरफ से मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि Kalvari क्लास की नई सबमरीन आईएनएस करंज एक बहुत ही कैपेबल सबमरीन है और इसके आने से Indian Navy की पावर बहुत बढ़ गई है और Indian Navy चाइनीज और पाकिस्तानी शिप्स को और भी ज़्यादा मॉनिटर कर पाएगी। हम ये उम्मीद करते हैं कि आईएनएस करंज अगले 20 से 30 सालों तक Indian Navy की सर्विस में रहेगी और इसमें डीआरडीओ का बना हुआ एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम भी लगाया जाएगा, जो कि अभी अंडर ट्रायल है। इस बार वीडियो काफ़ी लेट आई है, उसके लिए सॉरी, बट अब से वीडियोस टाइमली आएंगी। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना अति आवश्यक है। मिलते हैं आपसे जल्द ही एक नई वीडियो में। जय हिंद।